इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Emprogest -SR 300 Tablet एक प्राकृतिक फीमेल सेक्स हार्मोन प्रोजेस्टेरोन है। इसका उपयोग मासिक धर्म और गर्भावस्था से संबंधित मुद्दों के इलाज के लिए किया जाता है जो हार्मोनल असंतुलन के कारण होते हैं। एंडोमेट्रियल हाइपरप्लासिया यानी कि गर्भाशय की परत का मोटा होना को रोकने के लिए हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी के एक भाग के रूप में Emprogest -SR 300 Tablet को एस्ट्रोजन के साथ साथ निर्धारित किया जाता है। इसे भोजन के बिना लिया जाना चाहिए, अधिमानतः शाम को या सोते समय। अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इसे प्रतिदिन एक ही समय पर लेना चाहिए। आपको इसे तब तक लेना जारी रखना चाहिए जब तक कि आपके डॉक्टर ने आपको बताया हो, भले ही आप ठीक महसूस करें। सबसे आम दुष्प्रभावों में पेट में सूजन, पेट में दर्द, चक्कर आना, सिरदर्द, अवसाद, स्तन कोमलता, गर्म फ्लश, योनि स्राव, जोड़ों का रंग और मूत्र संयम शामिल हैं। साइड इफ़ेक्ट पहले कुछ हफ्तों के दौरान अधिक सामान्य होते हैं और आमतौर पर कम हो जाते हैं क्योंकि आपके शरीर को दवा की आदत हो जाती है। आप अपने पीरियड्स के बीच ब्लीडिंग या स्पॉटिंग का भी अनुभव कर सकती हैं। अगर ऐसा बार बार होता है तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। यदि आप चक्कर या थकान का अनुभव करते हैं तो ड्राइविंग या गतिविधि से बचें जिसमें मानसिक एकाग्रता की आवश्यकता होती है। इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को सूचित करें कि क्या आपको स्तन कैंसर, योनि में असामान्य रक्तस्राव या यकृत रोग है या हुआ है। आपके गर्भ की जांच के लिए उपचार से पहले और उपचार के दौरान संभवतः आपके कई परीक्षण होंगे। इसके अलावा अपने चिकित्सक को बताएं कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं जो इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इससे प्रभावित हो सकती हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।